दोस्तों आज की वीडियो में streak के नए वर्जन v4 में किस तरीके से strategy को लाइव करते हैं, उसके बाद क्या करना होता है, इसके बारे में जानेंगे। और जो लोग streak को नहीं जानते, पहली बार नाम सुन रहे हैं, तो उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं कि streak एक Algo Trading प्लेटफॉर्म है। एक तरीके से आप इसको कंप्यूटर बेस्ड Trading कह सकते हैं, यानी इसमें आप अपनी कंडीशन बताइए कि आपको कब किसी चीज़ को खरीदना है, ट्रेड लेना है, एग्जिट करना है, प्रॉफिट लेना है, स्टॉप लॉस लेना है, और कंप्यूटर आपके हिसाब से जो भी आपने उसको बताया उस हिसाब से काम करेगा। तो ये काम दोस्तों streak करता है। streak में हम सारी डिटेल डालते हैं और फिर streak उस हिसाब से काम करता है। एक तरीके से कंप्यूटर बेस्ड Trading ये हो जाती है, जिसको हम Algo Trading कहते हैं। तो streak ने हाल ही में एक लॉन्च करा था अपना वर्जन 4 वाला प्लेटफॉर्म, जिसके बारे में हमने इंट्रोडक्शन वीडियो भी डाली थी, आपने देखा भी उस वीडियो को, नहीं देखा है तो आई बटन पर लिंक दे देंगे, आप अगेन देख सकते हो जिन्होंने नहीं देखा है। अब इस वीडियो के अंदर हम कवर कर रहे हैं कि जब हम strategy कोई लाइव कर देते हैं तो किस तरीके से वो काम करती है, कैसे सिग्नल जनरेट होते हैं। एक छोटी सी strategy एग्जाम्पल के लिए इस वीडियो के अंदर इंक्लूड करेंगे आपको दिखाने के लिए। तो बहुत अच्छा सा ये वीडियो है क्योंकि काफ़ी नॉलेज आपको मिलेगी। और एक कमाल की चीज़ इस वीडियो में देखने वाले हैं आप, एक तो मैनुअल तरीका, एक फुल्ली ऑटोमेटिक तरीका, यानी फुल्ली ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो दोनों तरीके इस वीडियो में कवर करें। तो चलिए चलते हैं प्लेटफॉर्म पर और शुरू करते हैं। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का trading Chanakya के यूट्यूब चैनल के अंदर। मेरा नाम है anmol mittal. Streak के प्लेटफॉर्म पे जाने से पहले मैं आपको एक strategy जो हम इस वीडियो में कवर करेंगे उसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूं। एक सिंपल सी strategy हमने आ, इसके अंदर कवर करी है, वो है सुपर ट्रेंड की। यानी हम सिंपली जैसे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर कोई कैंडल क्रॉसेस अबोव करेगी सुपर ट्रेंड के, तो हम बाय करेंगे, 0.5% का स्टॉप लॉस और 1% का टारगेट रखेंगे। और सुपर ट्रेंड की जो सेटिंग है उसके अंदर मल्टीप्लायर को 1.5 कर देंगे ताकि जो लैग आता है जो उसके अंदर काफ़ी वो थोड़ा सा कम हो जाए। और ठीक हम बेयरिश strategy बनाएंगे इसी हिसाब से, जैसे सुपर ट्रेंड को क्रॉसेस बिलो करेगा सुपर ट्रेंड को, वैसे हम एक शॉर्ट की strategy बना रहे हैं इसके अंदर, और इसके अंदर भी 0.5% का स्टॉप लॉस और 1% का टारगेट रखेंगे। तो इसको लेकर के दोस्तों strategy बनाते हैं और चलते हैं streak पर, देखते हैं कैसे strategy लाइव होती है, कैसे सिग्नल मिलते हैं, उसके बाद कैसे ट्रेड लेना होता है। मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों तरीके इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं दोस्तों। दोस्तों streak के प्लेटफॉर्म पर हम आगे हैं, सामने आपको streak का प्लेटफॉर्म दिख रहा है। अब इस प्लेटफॉर्म के अंदर हम दो तरीके जानेंगे। पहला तरीका जो मैनुअल होगा, दूसरा तरीका जो फुल्ली ऑटोमेटिक होगा, वो अंत में मैं आपको बताऊंगा।
अब यहाँ पर हम एक सिंपल सी स्ट्रेटजी क्रिएट कर रहे हैं, सिर्फ एग्जाम्पल के लिए, सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि कैसे स्ट्रेटजी बनती है और कैसे लाइव हो जाती है, कैसे सिग्नल्स आते हैं और कैसे हमें फिर बाकी का काम करना पड़ता है। और अंत में मैं फुल्ली ऑटोमेटिक वाला तरीका भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे ऊपर आपको यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ें दी गई है, डैशबोर्ड है, स्ट्रेटजीज है, टेक्निकल्स है, स्कैनर है, प्रोफाइल है। तो हमें स्ट्रेटजी क्रिएट करनी है तो मैं स्ट्रेटजी पे क्लिक करूंगा। फिर यहाँ देखिए क्रिएट न्यू स्ट्रेटजी करके एक बॉक्स दिया गया है। बाकी प्री बिल्ड स्ट्रेटजी भी बहुत सारी दी गई है, आप इनको एज इट इज़ यूज़ कर सकते हैं। हम यहाँ फिलहाल एक स्ट्रेटजी क्रिएट कर रहे हैं, बहुत ही सिंपल सी स्ट्रेटजी है। स्ट्रेटजी का नाम है सुपर ट्रेंड बुलिश। देखिए एक बुलिश स्ट्रेटजी पहले क्रिएट करेंगे सुपर ट्रेंड में और इसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो फाइव मिनट का दोस्तों यहाँ रहेगा। देखिए यहाँ पर पोजीशंस है, एंट्री है, एग्जिट है, रिव्यू है। यहाँ पर देखिए चार आपको यहाँ कंपोनेंट दिए गए हैं। तो सबसे पहले तो आपको ऐड करना होता है कि किस चीज़ के ऊपर आपको ट्रेड करना है। तो मैं कुछ स्टॉक्स ऐसे ही मैं ऐड कर रहा हूँ, मैंने कोई भी एनालिसिस नहीं करी है। जैसे कि मैंने बोला कि सिर्फ हम यहाँ दिखाने की आपको कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से स्ट्रेटजी लाइव होती है, किस तरीके से एग्जीक्यूट करना होता है। सिर्फ ये मोटिव है, स्ट्रेटजी सिखाने का कोई मोटिव नहीं इस वीडियो के अंदर कि ये स्ट्रेटजी है, ऐसे रिजल्ट है, इसके ऊपर बिल्कुल भी मत जाइएगा। चलिए कुछ स्टॉक्स दोस्तों हमने ऐड कर लिए हैं, अब इसको हम डन कर लेते हैं। देखिए सारे स्टॉक्स यहाँ पर आ गए हैं। फाइव मिनट का टाइम फ्रेम रहेगा। सिर्फ ये सिखाना चाहते हैं हम इस वीडियो के अंदर कि कैसे स्ट्रेटजी बनाते हैं, लाइव करते हैं। क्वांटिटी आप डाल सकते हैं यहाँ पर कि क्या क्वांटिटी चाहिए। आ, मैं यहाँ फिलहाल टेन डाल लेता हूँ, लेकिन दोस्तों इसका कोई रेलिवेंट नहीं रह जाएगा क्योंकि मैं एक चीज़ यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ जिसका नाम है मैक्स एलोकेशन, जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। मैक्स एलोकेशन के अंदर क्या है कि मैं एक अमाउंट डालूंगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने डाल दिया वन थाउजेंड रुपीज़। अब वन थाउजेंड रुपीज़ डालने से होगा क्या, ये वन थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर के ट्रेड नहीं लेगा, ये मैक्सिमम वन थाउजेंड रुपीज़ तक के ट्रेड लेगा, चाहे उसमें एक क्वांटिटी आए, दो आए, दस आए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक हज़ार रुपये से ऊपर के ट्रेड नहीं लेगा ये, ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा। तो ये मैंने पोजीशन साइजिंग यूज़ कर रहा हूँ मैं इसके अंदर, जो कैपिटल बेस्ड रहेगी, और इसको मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ। अब इसके बाद बाय कंडीशन हम डाल रहे हैं, तो बड़ी सिंपल सी बाय कंडीशन होगी कि close price close price crosses above, देखिए क्रॉसेस अबोव, और यहाँ मैं डाल रहा हूँ, इसको मैं डिलीट कर दिया है, सुपर ट्रेंड, राइट। मल्टीप्लाई का दोस्तों मैं कर रहा हूँ 1.53, थोड़ा सा बड़ा हो जाता है इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको छोटा करा है। और ये मेरी एंट्री कंडीशन है, close crosses above super trend, that's it. अब यहाँ पर देखिए एग्जिट कंडीशन भी हमें डालनी होगी। और नेक्स्ट करते हैं। अब एग्जिट जो है वो स्टॉप लॉस बेसिस और टारगेट बेसिस पर भी ले सकते हैं, या फिर अपनी कोई अनदर कंडीशन भी आप डाल सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैं फिलहाल यहाँ पर स्टॉप लॉस ले रहा हूँ 0.5% का और टारगेट प्रॉफिट 1% का, और नेक्स्ट कर रहा हूँ। अब देखिए रिव्यू कर लीजिए, आपकी इंट्राडे बेस्ड स्ट्रेटजी बन गई है जिसको हम रन करने वाले हैं। और सेव एंड बैक टेस्ट कर लेते हैं, सारी चीज़ें ठीक लग रही है। देखिए नीचे आपको बैक टेस्ट के रिजल्ट यहाँ दिखाई दे रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर देखिए हम इसको अगर डिप्लॉय ऑल कर लेते हैं, अगर सेम स्ट्रेटजी को डिप्लॉय ऑल कर लेते हैं तो strategy as it is live हो जाती है। तो यहाँ पर अगर आपको इसको लाइव करना है तो आप इसको डिप्लॉय ऑल पे क्लिक करिए। मैक्स एलोकेशन देखिए सब पे हज़ार हज़ार हमने डाल दिया था और इसको हम लाइव ट्रेड पे क्लिक कर देते हैं, राइट। ये दोस्तों जो स्ट्रेटजी है ये लाइव हो गई है। अब यहाँ देखिए मैं यहाँ पर जाता हूँ डैशबोर्ड में, तो देखिए लाइव ट्रेड करके देखिए सिक्स वेटिंग्स पे लिखा आ रहा है। ये देखिए सारे वेटिंग्स पर है, ये आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, बिल्कुल अच्छे से दिखाई दे रहा है। तो यही चीज़ है दोस्तों, जैसे ही कंडीशन मैच होगी आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन आता है फिर हम देखते हैं कि कैसे हमें उसको एग्जीक्यूट करना है। जब तक दोस्तों नोटिफिकेशन आता है तो हम इसकी एक बेरिश स्ट्रेटजी भी बना लेते हैं। अगर ये बुलिश वाली मैच नहीं होती है सुपर ट्रेंड की तो बेरिश वाली मैच हो जाए तो इसको लेके एक स्ट्रेटजी बना लेते हैं। तो हम एक नया पेज ओपन कर लेते हैं streak का यहाँ पे, और यहाँ डैशबोर्ड पर जाते हैं, स्ट्रेटजीज पे जाते हैं, क्रिएट न्यू स्ट्रेटजी करते हैं। अब यहाँ पर हम लिख लेते हैं सुपर ट्रेंड बेयरिश। बिल्कुल हम उल्टा करने वाले हैं सेम स्ट्रेटजी को। जैसी बेरिश की कंडीशन मिलेगी तो वैसी वो शॉर्ट का ट्रेड लेना शुरू करें। तो यहाँ पर ऐड सिंबल में हमने कुछ स्टॉक्स लिए थे वही वापस ऐड कर रहे हैं। जैसे कि हमने लिया था एसबीआई, हमने लिया था अदानी पोर्ट, हमने लिया था ICICI bank, IndusInd bank, Canara bank, iBull housing और एक स्टॉक दोस्तों और लिया था हमने, यहाँ चेक कर लेते हैं हम। नहीं, आईबुल हाउसिंग नहीं लिया था, आईबुल हाउसिंग को हटा देते हैं, हमने लिया था डीएलएफ, राइट। ये दोस्तों हमने डन कर लिए।
वन सेकेंड दोबारा चेक कर लेते हैं। ठीक है, सिक्स स्टॉक्स यहाँ पर हैं और वही सेम सिक्स स्टॉक्स हमने यहाँ पर लिए। आईबुल हाउसिंग नहीं ले पाए थे और फाइव मिनट का हमने यहाँ रखा है। Max allocation one thousand, position sizing capital based रहेगी, यानी हज़ार रुपये से ऊपर का ट्रेड नहीं लेंगे। और यहाँ हम शॉर्ट सेल करेंगे, सेलिंग का ट्रेड। और यहाँ पर हम लिख रहे हैं कि close crosses below super trend, यहाँ पर लगाएंगे कंडीशन क्रॉसेस बिलो, और इसको हटा लेते हैं, यहाँ लगाएंगे सुपर ट्रेंड। सेम जो strategy थी उसको उल्टा कर दिया है, मल्टीप्लाई 1.5 है, क्लोज क्रॉसेस बिलो करेगा सुपर ट्रेंड के, वैसे हमें सिग्नल मिलेगा, वैसे हम एंट्री लेंगे। और नेक्स्ट करते हैं stop loss 0.5, target profit 1%, next. और सारी चीज़ें ठीक लग रही है। सेव एंड बैक टेस्ट, देखिए यहाँ डाटा आ भी गया है, थोड़ा सा आप देखिए यहाँ डाटा भी आ गया है बैक टेस्ट का, आप देख सकते हैं, स्टॉक वाइज भी देख सकते हैं, ऑल ओवर भी देख सकते हैं। फिलहाल हम इसको डिप्लॉय ऑल कर लेते हैं, ये देखिए, और एक्सेप्ट ट्रेडिंग टर्म्स इसको करके लाइव ट्रेड पे क्लिक कर देते हैं। अब देखिए strategy जो है ये लाइव हो गई है। यहाँ देखिए, अब यहाँ पर देखिए छः जो स्टॉक्स हैं वो बेरिश में चल रहे हैं और यही छः स्टॉक बुलिश में भी चल रहे हैं। तो जब भी कंडीशन मैच होगी हमें नोटिफिकेशन आ जाएगा। अब देखिए उस नोटिफिकेशन को कैसे आपको इंप्लीमेंट करना है ट्रेड के अंदर, उसकी बात कर लेते हैं। अब ये जो तरीका है ये मैनुअल तरीका है, मैं एक ऑटोमेटिक ट्रिक भी आपको बताऊंगा, काफ़ी लोग जानते भी है, वीडियो हमने बनाई थी कि ऑटोमेटिक कैसे करें। अगर आप नहीं जानते तो इस वीडियो के अंदर हम इसको इंक्लूड करने वाले हैं और आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा कि अगर आपको ऑटोमेटिक की कई बार प्रॉब्लम होती है तो वो ऑटोमेटिक भी हो जाएगा। तो चलिए वेट करते हैं कि कैसे सिग्नल मिलता है और सिग्नल मिलते ही हम उसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे उसको देख लेते हैं। अब दोस्तों देखिए अभी रिसेंटली हमारे पास एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें सेल का अलर्ट आया है अदानी पोर्ट्स का, सुपर ट्रेंड बेरिश वाली जो strategy है। तो जैसे ही मैं एंट्री पे क्लिक करता हूँ तो ये देखिए मैं सेल पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर देखिए ये ऑर्डर सेंड कर दिया गया है और यहाँ देखिए आ, ये ऑर्डर लग गया है, सेल का ऑर्डर लग गया है। अभी जो सारा काम हमने करा ये मैनुअल करा है, जो यहाँ पर नोटिफिकेशन आई है उसके बाद हमने एंट्री पे क्लिक करा और तब जाकर के ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हुआ। और देखिए जो क्वांटिटी है, क्वांटिटी ऑटोमेटिक जज करेगा, क्योंकि हमने बोला था कि एक हज़ार रुपये मैक्सिमम एलोकेशन है, तो एक हज़ार रुपये से मैक्सिमम जितना स्टॉक्स लिया जा सकता है उतना ये लेगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये काम करता है। जब आप लाइव कर देते हैं streak के ऊपर, ये ऑफिशियल वर्किंग इस तरीके की है। और जैसे ही एग्जिट की कंडीशन आएगी, आप ये देखिए जो नोटिफिकेशन वाला बार है यहीं पर आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब जैसे कि इसने बोल दिया है कि स्टॉप लॉस ऑर्डर यहाँ पर आप लगा सकते हो, तो जैसे कि देखिए मैं यहाँ पर लगा के छोड़ सकता हूँ।
यहाँ देखिए एक ऑर्डर इसने लगा करके छोड़ दिया है ऑटोमेटिक। अब जो स्टॉप लॉस है और बाइंग है ये इस हिसाब से चलेगी। अब ये सारा जो काम है ये मैनुअल हुआ है, लेकिन अगर आप इसको ऑटोमेटिक करना चाहते हैं तो ये वर्क ऑटोमेटिक भी किया जा सकता है। लेकिन मैं आपको पहले ही वार्निंग दे रहा हूँ कि ये जो ऑटोमेटिक वाला मैं तरीका बता रहा हूँ ये streak की तरफ से बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है और ऑफिशियल नहीं है। ये एक अनदर पार्ट है, ये हमने एक ट्रिक निकाली है, आ, किसी ने कुछ बना के दे दिया और हमने उसको यूज़ करके उसको ऑटोमेटिक कर दिया है। अब इसको अगर आप यूज़ करते हैं तो streak ये नहीं कहता कि ये एग्जीक्यूट हो ही जाएगा, ये आपके ओन रिस्क पर है। तो आपको हमेशा मॉनिटर के सामने फिर भी नज़र रखनी पड़ेगी कि एग्जीक्यूट हुआ या नहीं हुआ। अब ऑटोमेटिक वाला वे, वे मैं आपको बता देता हूँ। अच्छा, ऑटोमेटिक में जाने से पहले ये जो फिलहाल मैंने ऑर्डर लिया है इसको फिलहाल एग्जिट कर देते हैं ताकि हम ऑटोमेटिक वाले पर जा सकें और उसको भी देख सकें कि कैसे काम करता है। तो मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ। तो देखिए सारे ऑर्डर मैंने कैंसिल कर दिए, जो पोजीशन हमने ली थी वो भी फिलहाल मैंने कैंसिल कर दी है। अब इसको अगर हमें ऑटोमेटिक करना हो तो ऑटोमेटिक कैसे करेंगे, तो उसके लिए दोस्तों दोस्तों इसको ऑटोमेटिक करने के लिए हमें एक एक्सटेंशन यूज करना है जिसका नाम है trade rocket. देखिए trade rocket करके एक एक्सटेंशन है क्रोम का, तो यहाँ पर हम इस एक्सटेंशन को लगा रहे हैं और ऐड टू क्रोम कर रहे हैं। देखिए ऐड एक्सटेंशन, और जो अभी टर्म एंड कंडीशन है वो आप इसकी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये भी आपको एक वार्निंग देता है, उस वार्निंग को भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और ये देखिए यहाँ पर लग गया ही एक्सटेंशन। एक सेकेंड, एक बार एक्सटेंशन को देख लेते हैं। ये देखिए डिटेल्स आप देख लीजिए इसकी एक्सटेंशन की। अब ये जो ब्रोकर्स है, ब्रोकर में आपने ये देख रहे हैं आप कि ये सारे एक्सेस करेगा ये। और ये देखिए जब भी आप इस एक्सटेंशन को लगाएंगे तो ध्यान रखिए कि streak भी आपका लॉगिन होना चाहिए और आपका जो Zerodha वाला अकाउंट है, जिस भी ब्रोकर के थ्रू आपने लिंक करा हुआ है streak को, जिस भी ब्रोकर के साथ आप streak को यूज़ कर रहे हैं वो आपका खुला होना चाहिए, ओपन होना चाहिए। और आपका ये जो trade rocket वाला जो एक्सटेंशन है ये एक्टिवेटेड होना चाहिए, जैसे कि मैंने अभी इसको एक्टिवेट कर दिया है। अब जैसे ही यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगी ये ऑटोमेटिक ट्रेड एग्जीक्यूट कर देगा, आपको कुछ नहीं करना है। जैसे ही एंट्री की कंडीशन आएगी ऑटोमेटिक ट्रेड ले लेगा, जैसे ही एग्जिट की कंडीशन आएगी ऑटोमेटिक ट्रेड ले लेगा। आप इंट्राडे बेस्ड पर अगर आप इसको चलाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपका जो ब्रोकर है वो ओपन होना चाहिए, उसका ट्रेडिंग पैनल, और आपका जो streak है वो भी ओपन होना चाहिए। साथ में आपका जो इंटरनेट है वो कॉन्टिन्यूसली रनिंग में होना चाहिए। अगर इंटरनेट रनिंग में नहीं है तो हो सकता है वो आपका ट्रेड मिस हो जाए। और साथ में आपको नज़र भी रखनी है, अगर एक्सटेंशन कोई गलती कर देता है, वो ट्रेड से एग्जिट नहीं कर पाता है, तो हो सकता है कि आपको एक बड़ा प्रॉफिट हो सकता है, एक बड़ा लॉस भी हो जाए। तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन मैं अगर अपना एक्सपीरियंस बताऊं, मैंने जितनी बार भी इसको रन करा है मुझे कभी भी बीच में कोई लैग और कोई एरर नहीं मिला है। ये कॉन्टिन्यूसली बहुत अच्छे से काम करता है। अगर आपका streak का पैनल और ब्रोकर का पैनल खुला हुआ है और साथ ही साथ आपका जो इंटरनेट है वो कॉन्टिन्यूसली अच्छे से रन कर रहा है, तो कभी दिक्कत अभी तक मुझे नहीं आई है। बाकी हो सकता है किसी को आ जाए, और ये वार्निंग आपको एक्सटेंशन में भी मिलती है। तो वेट करते हैं किसी नए नोटिफिकेशन का। देखिए एक नया नोटिफिकेशन आया है और देखिए ऑल ऑटोमेटिक इसने ट्रेड ले लिया है, हमने कुछ भी नहीं करा है, कोई मैनुअल हमने कोई वर्क नहीं करा है, इसने ऑटोमेटिक डीएलएफ के ऊपर ट्रेड ले लिया है और इसने शॉर्ट वाला ट्रेड लिया है, जो सुपर ट्रेंड बेयरिश वाला ट्रेड है वो इसने एग्जीक्यूट करा है और हमने कुछ भी नहीं करा है, हमने मैनुअली कोई बाइंग या सेलिंग का कोई ऑर्डर हमने नहीं लगाया है। साथ में अगर आप ऑर्डर्स में देखेंगे, ये देखिए इसने ऑटोमेटिक कंप्लीट कर दिया है। अब मैं आपको यहाँ टाइमिंग दिखाना चाहता हूँ, जिस टाइमिंग पे इसने ट्रेड लिया उस टाइमिंग को देखिए, बारह बज के इकतालीस मिनट सत्ताईस सेकंड पे इसने शॉर्ट कर दिया है डीएलएफ को, शॉर्ट का ट्रेड लिया है। और मैं आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन दिखाना चाहूँगा कि नोटिफिकेशन कब आई है। देखिए बारह बज के इकतालीस मिनट और सत्ताईस सेकंड पे हमें नोटिफिकेशन आई है इसकी। आप ये देखिए तो कितनी जल्दी इसने एग्जीक्यूट करा है, मतलब एक सेकंड का भी एरर नहीं है, उस पल में ही इसने एग्जीक्यूट कर दिया है, जो मैनुअल हम कभी भी नहीं कर सकते, इतना फास्ट हम मैनुअल नहीं हो सकते। तो ये दोस्तों फायदा जब हम चीज़ों को ऑटोमेटिक करते हैं। अब ये जो ट्रेड है ये रन हो गया है, अब इसका टारगेट क्या है, वन परसेंट है, स्टॉप लॉस क्या है, आधा परसेंट है। जब भी एग्जीक्यूट हो जाएगा ये ऑटोमेटिक एग्जिट कर देगा। और जैसे ही आपको पता है कि इंट्राडे में क्या होता है कि तीन पंद्रह तीन बीस पर सारे ट्रेड ऑटोमेटिक क्लोज हो जाते हैं, तो वो ऑटोमेटिक क्लोज भी हो जाएंगे। तो ये सारा जो वर्क है ये पूरी तरीके से ऑटोमेटिक हो गया है, लेकिन सिर्फ आपको नज़र फिर भी बना के रखनी पड़ेगी, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल बुलेट प्रूफ तरीका है, आ, ये एग्जीक्यूट कर ही देगा। अगर कहीं भी लैग आया, कोई सिस्टम में कोई लैग आया या इंटरनेट आपका बंद हुआ तो ये होच-पोच हो जाएगा, तो आपको नज़र ज़रूर रखनी पड़ेगी।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ऑल ओवर जो वीडियो है वो बहुत पसंद आई होगी। मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों तरीके आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने की पूरी पूरी कोशिश की गई है। तो इतना ही था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, और जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में कमाल के कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।